नमस्कार मैं हूँ कमल श्रीमाली आपका स्वागत अभिनांदन मेरे इस कारेक्टरम खेल ग्राओं का में आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक विशेश कवच की जिसे हर व्यक्ति को अपनी अग्रिम सुरक्षा के लिए पहनना ही चाहिए घात और प्रतिगात के इस युग में हम अग्रिम सुरक्षा अपनी कर पाएं इससे बड़ी और इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती है प्रत्वी लोग पर हर मनुस्य चाह वो इस्त्री हो या पुरस स्वस्त और दिर्गयू जीवन भोगने की कामना करता है परंतु क्या यह संभव है यह सच है कि प्रतेग मनुस्य प्रारब्द के कर्मों का फल भुगतने के लिए ही इस जन्म में आता है अताद उसका जन्म होता है और उसी पूर जन्म के जो कारिया है उसके अनुसार उसे सुख दुख लाबहानी रोग शोक आधी फलों की प्राप्ती भी होती है कई व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जिने कोई रोग घेरे रहता है कई मनुस्य असाद्य रोग से पीडित हो जाते हैं इन सब बातों की जानकरी की रोग कौन सा तता कब होगा और सरीर अस्वस्त क्यों चल रहा है एक अच्छा जोतिसी एक अच्छा जोतिर्विद एक अच्छा विद्वान जाता की कुंडली का सही आकलान करके बता सकता है इसके साथ ही साथ जो तिसी यह भी बतलाने में सक्सम रहता है कि आये हुए या आने वाले जो अरिष्ट हैं जो कश्ट हैं उनकी निवरती कैसे होगी अथा समय से पहले आप यह जान सकते हैं कि जो आपके उपर प्रॉलम आने वाली समस्य आने वाली किस दसा की वज़े से आने वाली है किस ग्रह की वज़े से आने वाली है और उसके उपाई क्या करें उसकी सांते के लिए आप अभी सही क्या दान दें या स्वैम क्या पूजा पाड आरम करें बिल्कुल पूजा पाड से बहुत फाइदा रहता है पूजा पाड से आपकी सिक सेंस और इंटुशन पावर बहुत जबदस बलवान हो जाती है आपको आबास होने लगता है कि आपके साथ में कुछ अगटित गटने लगता है कुछ अगटित गटने वाला है और उससे व्यक्ति अवेर हो जाता है उससे व्यक्ति उस इस्थान से निकल जाता है और या उस fight करने को ready हो जाता है ऐसा होता है और इसी लिए ही पूजा पाट का नियम बनाएवाए कि व्यक्ति को इश्ट बली होना चाहिए था किसी इन किसी एक देवी देवता को वो अपना इश्ट बनाए और इसकी पूजा उपासना नियमित करे रोग किन किन गराओं के कूप मेरा उद्दिश स्वास्ति की व्रद्धी और दीरगायू जीवन की प्राप्ति और अकाल म्रत्यू या रोग निवरती के परिपेक्ष में मामरत्यु जेव कवचे उसके बारे में बतलाना है जिन जारतकों की जन पत्रिका में असादिय और भयानक रोग का होना बाला रिस बोलते हैं अपनत्यू योग अताद अकाल मत्यू कोई दूरगटना एक्सिडेंट सारी विकलांगता का योग ऐसे कुई योग उपस्तित हो उन्हें मामरत्यु जेव कवच धारन करना चाहिए यह उनके लिए सुब संकेत है यह उनके लिए आदार है जीवन में सुकी होने का जोतिस के आदार पर मामरत्यू जेव कवच कब धारन करना चाहिए जब सनी की साड़े साती हो अताद यह एक ऐसा समय है जब व्यक्ति सही रापर चलते चलते भी नेगिटिव रापर चलने लगता है ऐसे बहुत से क्लाइंट आते हैं जिनके बच्चे स्टेडी में प्रेटना नहीं चाता और उसने ऐसे ऐसे काम कर लिए जिसके बारे में उसके माबाप कभी सोच नहीं सकते थे वो घर से पैसा भी उठा सकता है ठीक है वो घर से अपनी माता पिता कि जेब से पैसा या कहीं पर उसकी मा ने कुछ भी अपनी जूइलरी रखी है तो बच्च बच्चे थे जिनकी लोग तारिफ करते थे उधारन देते थे वही व्यक्ति जिए उनमें सबसे पीछे चलने लग गए अता क्लास में सबसे पीछे बैट करके सब मस्ती करना सरारते करना यह वाली आदत बना देता है क्यों शनी का काम ही यह यह जिस राह पे चले उससे विप करते को हमेशा सदे मामन तुझे मंतर का जाप करने की और मामन तुझे कवच धारन करने की सला जरूर देता हूं मारकेस अता सब्तमेस या द्वितियस की दसा अंतर दसा में आपको मामन तुझे कवच जरूर धारन करना चाहिए आपकी रासी से जन्म से चतूत या छटी मा मा दसा में जैसे कि आपका सूरी के मा दसा में जन्म हुआ है तो सूरी चनमा मंगल और राहू फोर्त जो दसा आएगी राहू की दसा आएगी उसके बाद में सूरी चनमा मंगल राहू गुरू और शनी तो जब छटी दसा शनी की दसा आएगी उस समय भी आपको मामत तुझे कवच धारन करना चाहिए रोगेस की दसा में अताद आपकी जन्म कुल्डे में शिक्स ताउस है शिक्स ताउस की जब दसा चल रही हो या सब्त में इसकी दसा चल रही हो यह दुतियेस की दसा चल रही हो द्वाद से इसकी दसा चल रही हो और अश्ट में इसकी दसा चल रही अताद 12 भाव में से 6 positive है 6 negative है जो 6 negative भाव है उनकी जब जब यह अंतर दसा आए तब आपको मामरतुज़े कवच धारन करना चाहिए मामरतुज़े की पूज़ा उपास ना करने चाहिए जो कुछ भी आप सिव से सम्मंदित कर सकते हैं उससे आपको सांती मिलेगी राहत मिलेगा सब्तमेस या अस्तमेस की मादसा में सस्टेस या द्वादसेस की अंतर दसा हो यह मारक कहला जाता है यह यह दसा अंतर दसा का जो करम है वो कश्ट प्रदान है ऐसी इस्तिति में भी मामर तुझे कबच धारन करना चाहिए जब भी जन्म कुणली में शनी और मंगल की अस्व इस्तिती हो उस समय मामर तुझे कवच धारण करना चाहिए जन्म कुणली में मंगल का दोश होने पर अथाद मंगली कुणली होने पर या ऐसे समय में मंगल की जब मादसा आ जाए तो उस इस्तिती में मामरतुज़े कवच धारण करना चाहिए जिन इस्त्रियों की जन्म कुणली में अस्तम भाव दूसी तो और सब्तमेस या सब्तम भाव कूर ग्राओं के नेगेटिव ग्राओं के इंपेक्ट में हो तो वैदव्य योग का निवारण अथाद विद्वा ना हो जाए इस योग का निवारण करने के लिए पती के जिवन की दिरगायू के लिए पती के जिवन की रक्षा करने के लिए भी उनको मामरतुज़े कवच पहनने की सला दी जाती है अस्टक वर्ग में जो गर जिस रासी में सून्य या कम बिंदु पाते हैं अतक अस्टक वर्ग एक ऐसा मेथड है जिसमें कोई भी गर जो गर गोचर में change होने वाला है वो आपकी रासी आपकी जन्रकुर्ण में कितनी strength लिये हैं यदि उसके strength सबसे कम है तो उसका फल आपको negative मिलने लग जाएगा या सबसे कम फिल मिल पाएगा ऐसी इस्तिती में भी और उसके साथ में गोचर से समधित गरह उसी रासी में जिसमें सूनी या कम बिंदू मिले हो उसमें जाने पर सारेरिक मांसिक आर्थिक कष्टों की प्राप्ति हो रही हो उस अवस्था में या लगने इस निर्बल अवस्था में हो या अस्टम बाव के स्वामी भी निर्बल अवस्था में हो उस इस्तिती में मामर तुझे कवच धारन करने की सला दी जाती है एक अदस बाव का स्वामी अताद 11 तावस का स्वामी 6 ताउस में या 8 ताउस में चला जाए तो क्या होगा appreciation नहीं मिलेगा, gain नहीं होगा और उसका उल्टा होने लग जाएगा आताज व्यक्ति रोगी या कर्ज में चला जाएगा ऐसी इस्तिती में भी उस व्यक्ति को मामर तुझे कवच पहनने की सला दी जाती है गोचर में जन्मरासी से 6 फोर्थ 8 या 12 ताउस में ब्रस्पति जब आ जाए उस इस्तिती में मामर तुझे कवच पहनने की सला दी जाती है जाते कि कुल्ली में चनमा पर राहू की पूर्ण दस्ति हो या राव की दसा में चनमा की अंतर दसा आ जाए या चनमा की मा दसा में राव की अंतर दसा आ जाए क्योंकि राव की दस्ती चनमा पर होने से व्यक्ति ग्रहण योग में आ जाएगा और ऐसा जात तक नेराशावादी अता डिप्रेशन में आकर के आत्मत्या जैसा क्रूर कर्म कर सकता है विसे चनमा यदि लगन का प्रतिन निदित्व भी करता हो ऐसी इस्तिती में भी उसको एडवांस में ही महामत्युजे कवच पेनाना चाहिए यदि कोई जन्मकुर्णी म किसे ने कुछ कर दिया है कोई तांतिक प्रियोग उसने कर दिया है ऐसे कोई भी आशंका हो रात को चौक करके आप उठते हो आपको डर लगता हो confidence आप में नहीं हो ऐसी इस्तिती में मामत्युजे कवच धारन करना शुब रहता है क्या आप जानते हैं कि जब म्रत्यु का स सामने खड़ी है हर दिन हर समय दिल में एक डरसा लगा रहता है कि इस भागदोर की जिंदगी में मेरी संतान को मेरे सुआख को मेरे अपनों को कुछ हो न जाए कहीं कोई दुरगटना गड़ ना गड़ जाए थोड़ी सी देर होते ही मन आशंकों से बर जाता है आंके प्र जवरण के लिए शास्त्रों में से ग्रंतों में से एक उपाय खोज के निकला गया है वह है अमोग मामत्युजय कवच इस अमुल्य जीवन की रक्षा के लिए यह कवच ठाल बन करके रक्षा करेगा हर दुरगटना से अकाल मनत्यू से एक तांतिक ग्रंत है उसका नाम है क कवच बतलाईए तब शिवजी ने मामत्युजय कवच उनको बतलाया था मामत्युजय कवच नत्यू पर विजय प्राप्त करने का अद्भूत उपाय है इस घात प्रतिगात के युग में प्रतियक व्यक्ति को रक्षा के लिए मामत्युजय कवच अग्रिम रूप से धार के लिए बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए अपना नाम अपने फादर का नाम अपनी मदर का नाम अपना गोत्र और अपनी कास्ट और एड्रस ये देना पड़ता है संकल्प के लिए जो इस्तरियां विवाईत है अता जिनका कन्यादान हो चुका है उन इस्तरियों को अपन नाम अपने पती का नाम सस्रौाल का गोत्र अपनी कास्ट अपना एडरस जो कुछ भी डिटेल हम को चाहिए वो डिटेल हम आप से मांगेंगे और सिर्फ और सिर्फ ये कवच आपके लिए ही बनेगा और आपके ही काम आएगा अथाद ये प्रोसेस सिरफ और सिरफ एक एक बार करके ही बन सकता है अता जब भी विशेज मौरत आएगा और मौरत हमें सा limited ही रहते तीन सो पैसर दिन मौरत नहीं होते जब भी विशेज मौरत आएगा जब भी विशेज कोई भी पर्व आएगा तब भी ये कवज का निर्मान हो सकता है और इसके लिए आपको पहले से एड्वांस में हमें सुचित करना पड़ता है इनफॉर्म करना पड़ता है आपके घर बेटे ये कवच आप तक पहुंच सकते हैं सरफ आपको प्रियास करना पड़ेगा हमको डीटेल देने का मेरी इच्छा है मेरी धारना है मैं चाहता हूँ कि जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं जो भी मेरे दर्सक हैं उनको कभी भी ऐसी इस्तितियों का सामना नहीं करना पड़े भगवान शिव उनकी हमेशा रक्षा करें उनके सभी काम सफल हो जाएं उनके सभी प्रिया सफल हो ऐसी सुपकामना के साथ में आज बिस इतना ही कल फिर मिलेंगे कोई नए एपिसोड के साथ में तब तक स्वस्त रहिए प्रसंद रहिए अपने और अपने घर में जो भी क्षhaitते माझ कोई जो खया आफ प्राखव तक सभी बशाओने में बाल झामना के साथ नतस आएजाइ भी तक सी घर में लोगः उनके समय कोई रहिए प्रे तक सका साथ जो इनके साब कोई तक सभी कुपकों साथ इनके सांवाने दूनके साथे और और मत अभाने घर पिंग